बचपन से ही हम सभी लोगों को सक्सेस वर्ड सुनना काफ़ी पसंद होता है, क्योंकि बचपन से ही हम सभी लोगों के दिमाग में बात को अच्छे से डाल दिया जाता है कि सक्सेसफुल लोगों के पास वो सब चीज़ होती है जो हमें चाहिए एक अच्छी लाइफ जीने के लिए और अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से फुली मज़े के साथ एंजॉय करने के लिए। और इसी कारण हम सब लोग अपने बचपन से ही सक्सेसफुल आदमी बनने की रेस में दौड़ने लगते हैं। लेकिन सक्सेसफुल आदमी बनना इतना भी आसान काम नहीं है, इसलिए मैक्सिमम लोग अपने लाइफ में सक्सेसफुल कभी भी नहीं बन पाते हैं। और इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और इस वीडियो को एंड तक ना देखने की भूल बिल्कुल मत करना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम डॉक्टर जोसेफ मर्फी की लिखी हुई world famous international best seller book the power of your subconscious mind की एक शॉर्ट समरी देखेंगे और इस बुक को अच्छे से समझेंगे। So let's start the video. तो सबसे पहले हम सभी लोगों के दिमाग में 100% ये बात क्लियर होनी चाहिए कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड यानी कि हमारा अवचेतन मन एक्चुअली में होता क्या है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि हम सब ह्यूमन बीइंग्स में कुछ सुपर पावर्स होते हैं जिनके कारण हमारा ह्यूमन बॉडी उन चीज़ों को भी कंट्रोल कर पाता है जिन चीज़ों को हमारा ह्यूमन माइंड कंट्रोल नहीं कर सकता, जैसे कि हार्ट बीट यानी कि दिल का धड़कना, और दूसरा है सांस लेने की प्रक्रिया जिसको हम ब्रीथिंग टेक्निक भी बोलते हैं। वैसे तो ये फंक्शन हमारे ब्रेन का एक पार्ट मेड्यूला ऑब्लांगेटा परफॉर्म करता है, लेकिन कई वैज्ञानिकों के हिसाब से इस फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए हमारे अवचेतन मन का भी बहुत बड़ा योगदान होता है। तो इस चीज़ से हमें ये समझ आती है कि एक सिंपल सा लॉ है कि जिस चीज़ को भी हम अपने माइंड से कंट्रोल कर सकते हैं वो सारी चीज़ को हम अपने कॉन्शियस माइंड की मदद से कर पाते हैं अपनी ह्यूमन बॉडी में, और जिस चीज़ को भी हम अपने माइंड से कंट्रोल नहीं कर सकते उसके बाद भी वो हमारे ह्यूमन बॉडी में परफॉर्म होती है, तो वो सारी चीज़ को हम अपने अवचेतन मन की शक्तियों के कारण कर पाते हैं। तो टाइम आ गया है इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट का, क्योंकि अब हम जानने वाले हैं अपने अवचेतन मन यानी अपने सबकॉन्शियस माइंड से जुड़े कुछ अनोखे और सबसे इंटरेस्टिंग रहस्यों के बारे में। So be ready. तो सबसे पहला फैक्ट तो ये है कि हमारा कॉन्शियस माइंड सिर्फ तभी काम करता है जब हम सो नहीं रहे होते हैं, यानी कि जब हम जागे रहे होते हैं सिर्फ तभी काम करता है। वहीं हमारे सबकॉन्शियस माइंड को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम सो रहे हैं या फिर हम जगे रहे हैं। हमारा सबकॉन्शियस माइंड या फिर हमारा अवचेतन मन चौबीसों घंटे काम करता है और हमारी लाइफ में अपनी अनोखी शक्तियों का कमाल दिखाते रहता है, जिसके कारण हमारी लाइफ मिरेकल से भर जाती है और हमारी लाइफ बहुत अच्छी हो जाती है। और दूसरा सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि हम सभी लोगों को यह अच्छे से पता होना चाहिए कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमसे कभी भी प्रश्न नहीं पूछता, जिसके कारण हम जो भी चीज़ अपने दिमाग में फीड करते हैं और उस चीज़ पर पूरा का पूरा भरोसा रखते हैं तो हमारा सबकॉन्शियस माइंड उसको डायरेक्टली अपने अंदर फीड कर लेता है और उस इंफॉर्मेशन के हिसाब से अपने अंदर के मिरेकल पावर को दिखाने लगता है।
लेकिन इस बात में बुराई ये है कि सबकॉन्शियस माइंड के इस तरीके से काम करने के कारण हमको हमारे लाइफ में बहुत सारी परेशानियां भी होती है। और क्योंकि हमारा सबकॉन्शियस माइंड इस तरीके से काम करता है इसलिए उसको सही और गलत में फ़र्क नहीं पता चलता। यानी कि ये कि अगर हम कुछ गलत सोचते हैं या फिर नेगेटिव थॉट्स को अपने अंदर बार बार लेते हैं तो वही चीज़ हमारे साथ भी रियल लाइफ में होने लगती है हमारे सबकॉन्शियस माइंड की मदद से। और इसीलिए हम सभी लोगों को बचपन से बताया जाता है कि हमको पॉजिटिव सोचना चाहिए, क्योंकि हमारा अवचेतन मन इसी तरीके से काम करता है। तो अब आ गया है इस वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट, क्योंकि अब हम ये जानने वाले हैं कि हम अपने सबकॉन्शियस माइंड यानी कि हमारे अवचेतन मन को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं और उसको कंट्रोल करने के बाद हमको जो भी चीज़ चाहिए उसको अपनी यानी कि अपनी इच्छा को हम अपने सबकॉन्शियस माइंड को कैसे बता सकते हैं और वो सारी चीज़ों को अपने रियल लाइफ में कैसे पा सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे चाहूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको ऐसी नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले हमारे चैनल पर मिल सके। तो अगर हम रियल लाइफ की बात करें तो हमें अपने सबकॉन्शियस माइंड यानी हमारे अवचेतन मन को कंट्रोल करने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, जिसमें से पहली चीज़ है एफर्मेशन यानी कि प्रतिज्ञान। इसका मतलब ये होता है कि आपको अपने सबकॉन्शियस माइंड को ये बताना होता है कि आपको उससे क्या चाहिए, यानी आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है। और अपने सबकॉन्शियस माइंड से अपनी सारी इच्छा पूरी करवाने के लिए सबसे पहले आपको जो काम करना है वो ये है कि सबसे पहले आपको अपने दिमाग को शांत कर लेना है और दिमाग को शांत करने के बाद आपको शांति से बैठना है और लगातार धीरे धीरे आपको जो भी चीज़ अपने सबकॉन्शियस माइंड से चाहिए उसको लगातार अपने माइंड में बोलते रहना है, बार बार ध्यान लगाकर। इस तरीके से आप अपने माइंड में वो सबकॉन्शियस माइंड में अपनी इच्छा जो आप चाहते हो उसको फीड कर दोगे, जिसके बाद आपका सबकॉन्शियस माइंड अपनी अनोखी शक्तियों से आपकी वो सारी इच्छा को सही में पूरी कर देगा और आपको गिफ्ट कर देगा। और वैज्ञानिकों के हिसाब से एफर्मेशन करने का सबसे सही समय होता है रात को सोने से पहले और ठीक सुबह उठने के बाद। ये एफर्मेशन करने का सबसे सही समय होता है और अगर आप इस समय एफर्मेशन करते हो तो एक अच्छा चांस है कि आपको आपका रिजल्ट बहुत जल्दी मिल जाएगा। तो आप बात करते हैं दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ की, जो चीज़ इतनी इम्पॉर्टेंट है कि उसके बिना एफर्मेशन करना भी फालतू है, उसका कोई मतलब नहीं है। और वो दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है फेथ यानी कि भरोसा। क्योंकि अगर आपको अपने सबकॉन्शियस माइंड यानी अवचेतन मन पर भरोसा नहीं है कि आपका सबकॉन्शियस माइंड आपकी इच्छा पूरी करेगा या फिर नहीं करेगा, तो आपकी इच्छा वो कभी भी पूरा नहीं होगा। यानी अगर आपको डाउट है तो वो इच्छा आपकी पूरी नहीं होगी। और अगर आपको अपने आप पे और अपने सबकॉन्शियस माइंड पे पूरा भरोसा है तो वो इच्छा को पूरी होने से कोई भी नहीं रोक सकता।
तो अब तक हमने अपने सबकॉन्शियस माइंड को कंट्रोल करने के लिए दो तरीके ऑलरेडी देख लिए हैं, लेकिन अगर इन दो चीज़ के साथ आप एक और चीज़ अगर करते हो, जो चीज़ है इमेजिनेशन, तो उस समय आपका सबकॉन्शियस माइंड अपने पीक लेवल पर चले जाएगा। और हम बोल सकते हैं कि इमेजिनेशन का मतलब होता है कल्पना करना। इसका मतलब ये है कि अगर आपको मान लो कि आपको अपने अवचेतन मन से कुछ चाहिए और उसके लिए आप कंटिन्यूसली एफर्मेशन भी करते हो और आपको अपने आप पर पूरा भरोसा भी है, तो इसके साथ अगर आप कल्पना भी कर पाओ कि आपको वो चीज़ बहुत जल्द एक्चुअल में मिलने वाली है और उसकी खुशी आप इमेजिन कर पाओ, तो ऐसा करने से आपका सबकॉन्शियस माइंड आपको बहुत जल्दी वो चीज़ दे देगा। और अगर आपको इन तीन चीज़ों को यानी कि एफर्मेशन, फेथ और इमेजिनेशन, इन तीन चीज़ों को डिटेल में जानना है तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर कई वीडियो बना दिए हैं, तो आप आई बटन में क्लिक कर कर इस वीडियो के बाद उन सब वीडियो को भी देख सकते हो। लेकिन एक बात आप सभी लोगों को पता होनी चाहिए कि मान लीजिए आपको अपने काम में तरक्की चाहिए, आप चाहते हो उसने काम में अच्छा बने और उसके लिए आप कंटिन्यूसली अच्छे तरीके से एफर्मेशन भी करते हो और आपको अपने आप पे पूरा भरोसा भी है कि वो चीज़ आपको बहुत जल्दी अपने सबकॉन्शियस माइंड की मदद से मिल जाएगी और आपको वो चीज़ बहुत जल्दी मिल जाएगी, इस बात की आप कल्पना भी अच्छे तरीके से करते हो। लेकिन बात यह है कि आप अपना काम बिल्कुल भी नहीं करते, यानी कि आप सिर्फ सबकॉन्शियस माइंड को कंट्रोल करने के लिए सारी चीज़ें करते हो और अपने सबकॉन्शियस माइंड पर टोटली डिपेंडेंट हो, लेकिन उसके बदले आप बिल्कुल भी अपना काम नहीं करते। तो आपको क्या लगता है आपका सबकॉन्शियस माइंड आपके साथ इस सिचुएशन में क्या करेगा? इस प्रश्न का उत्तर मैं बताता हूँ। इस सिचुएशन में आपका सबकॉन्शियस माइंड आपके साथ ये करेगा कि आपको तरक्की नहीं देगा। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा सबकॉन्शियस माइंड बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, लेकिन जब उसको पता चलता है कि हम कल्पना तो कर रहे हैं कि हमें तरक्की मिल रही है, हमारी लाइफ में हम ग्रो कर रहे हैं लगातार, लेकिन उसके बदले में वो देखता है कि हम बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हैं, तो उसको ये सब फेक लगता है, फालतू की चीज़ें लगती है, जिसके कारण होता ये है कि हम अपने अवचेतन मन से जो भी चीज़ मांगे रहते हैं, हमारा सबकॉन्शियस माइंड उससे उल्टा हमें एज अ रिजल्ट दे देता है। और इन सब चीज़ के कारण हमें ये बात समझ आती है कि हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बहुत ज़्यादा पावर है और अवचेतन मन की इन्हीं शक्तियों के कारण दुनिया में सबसे महान वैज्ञानिक में से एक निकोला टेस्ला ने अपने लाइफ में इन्हीं शक्तियों के कारण इतने सारे इन्वेंशन किए। इवन UFC के one of the biggest fighter में से एक कोनर मैकग्रेगर तो ये तक कहते हैं कि वो आज जिस पोजीशन में है वो सिर्फ अपने सबकॉन्शियस माइंड यानी अपने अवचेतन मन की शक्तियों के कारण ही हैं। तो इसलिए आप सभी लोगों को एफर्मेशन, फेथ और इमेजिनेशन, ये तीन चीज़ को अपने लाइफ में कर कर अपने सबकॉन्शियस माइंड को कंट्रोल करना चाहिए और अपने लाइफ में खुशी से जीना चाहिए। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को देखा है, यानी आपने इस वीडियो को एंड तक देखा है, तो ऐसा गिफ्ट मैं आपको एक मॉर्निंग एफर्मेशन दूंगा, जिस मॉर्निंग एफर्मेशन को आप रोज़ सुबह अफर्म करके अपनी डेली लाइफ को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर पाएंगे। और वो सिंपल सा मॉर्निंग एफर्मेशन चैनल के डिस्क्रिप्शन में, तो डिस्क्रिप्शन चेक करना बिल्कुल मत भूलना।
Whatever we plant in our subconscious mind and nourish with repetition and emotion will one day become a reality. और उसके साथ साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, उसी के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को दबा दीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले हमारे चैनल पर मिल सके।